नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Mukta Dixit Astrologer. आज हम बात करेंगे Gold, Silver और Crude ऑयल, Copper आदि में जो है सोमवार के मार्केट के लिए क्या स्थिति बन सकती है, इसके बारे में बतलाऊंगी। क्योंकि जो सोमवार का पंचांग हम देखेंगे, क्योंकि हमारी सारी गणनाएं पंचांग के आधार पर ही रहती हैं। तो सोमवार यानी कि 10 अप्रैल 2023 मंग जो राशि रहेगी वृश्चिक राशि का प्रभाव पूरे दिन रहेगा। अनुराधा नक्षत्र जो है लगभग 1:30 तक रहेगा। इसके बाद जो है <clears throat> ज्येष्ठा नक्षत्र का प्रभाव रहेगा। तो इनके प्रभाव से मार्केट में क्या स्थिति बनेगी वह मैं आप लोगों को बतलाऊंगी। तो जी हाँ दोस्तों, यदि हम ग्रह स्थिति देख रहे हैं तो ग्रह स्थिति के अनुसार जो है मार्केट में कुछ जो है जो स्थिति बनेगी वह मैं आप लोगों को आगे बतलाती हूँ। सबसे पहले जो है राशिफल भी देख लेते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग जो रहते हैं राशिफल की डिमांड करते हैं। तो सबसे पहले राशिफल देखेंगे तो जो है मेष राशि वालों के लिए मिश्रित योग है, लाभ हानि का लाभ मिलते ही मार्केट से आप बाहर हो जाएं। वृषभ राशि वालों के लिए जो है लाभ का योग बना हुआ है और इसके साथ है मिथुन राशि के लिए जो है, जी हाँ दोस्तों, तो मिथुन राशि वालों के लिए हानि का योग है। इसके साथ कर्क राशि वालों के लिए लाभ का योग बना हुआ है। सिंह राशि वालों के लिए लाभ का योग है। कन्या राशि वालों के लिए लाभ का योग है। तुला राशि वालों के लिए लाभ का योग है। और अगली जो राशि आती है आपकी वृश्चिक राशि वालों के लिए हानि का योग है। धनु राशि वालों के लिए हानि का योग है। मकर राशि वालों के लिए लाभ का योग है। कुंभ राशि वालों के लिए लाभ का योग है और मीन राशि वालों के लिए लाभ का योग है। तो जी हाँ दोस्तों, जिन राशि वालों को लाभ के योग है वे पूरा काम करके लाभ ले सकते हैं और जिनको हानि के योग बने वह बहुत ही सोच विचार के काम करें या ना करें। अब हम देखेंगे कि किस प्रकार से जो है मार्केट में स्थिति बनेगी। जैसा कि आप जानते ही हैं, हमारे कार्यालय से जन्म कुंडली, हस्तरेखा, रत्न वास्तु के साथ साथ शेयर मार्केट के एस्ट्रोलॉजी के बारे में जो है जानकारियाँ दी जाती हैं, रिपोर्टें दी जाती हैं, जिसमें आप gold, silver, nifty, nifty bank, crude oil आदि का दैनिक, वीकली और मंथली प्रेडिक्शन प्राप्त कर सकते हैं। लेवल लेवल जान सकते हैं कि कितना अप कितना डाउन जा सकता है और कॉल आदि भी जान सकते हैं। और इसके साथ अब हम देखेंगे कि किस प्रकार से ग्रह स्थिति बनी हुई है और Gold, Silver इनमें क्या स्थिति बनेगी। जैसा कि पिछले हफ्ते हमने Gold में देखा था कि Gold जो था इकसठ हज़ार लगभग दो सौ के आसपास जो है मार्केट गया था। तो कुछ ग्रह स्थितियां ऐसी बनी हुई थी जिनके कारण से मार्केट में हमें तेज़ी देखने को मिली। और अब हम देखेंगे कि सोमवार के मार्केट में Gold में क्या स्थिति बन सकती है और जो मंगल गुरुवार का जो मार्केट था, यहाँ पर भी Gold में हमें कुछ जो है डाउन देखने को मिला था। तो यदि हम सोमवार का मार्केट देखते हैं तो ग्रह स्थिति के अनुसार Gold में जो है अप डाउन के साथ जो है कुछ तेज़ी का योग देखा जा सकता है। इसके साथ यदि हम जो है और Gold में कार के जो योग बन सकते हैं तो लगभग ये मान लीजिए कि लगभग 200 से लेकर 500 साढ़े पाँच सौ पॉइंट के बीच में भी कार्य हो सकता है, क्योंकि यह केवल जानकारी जो है एस्ट्रोलॉजी के बेस पर रहती है। तो जब भी आप मार्केट में काम करें, मार्केट का रुख ज़रूर देखें, <clears throat> अपने स्वविवेक का उपयोग ज़रूर करें और इसके बाद आप ज्योतिष के टिप्सों को देख सकते हैं। और इसके साथ ही साथ आपको Disclaimer पढ़ना अति अनिवार्य है, जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। अब हम देखते हैं कि Silver में क्या स्थिति बनेगी, क्योंकि बुध भरणी नक्षत्र में जा चुके हैं, शुक्र जो है वृषभ राशि में है। तो यदि हम ग्रह स्थिति देख रहे हैं कुंडली की, तो ग्रह स्थिति के अनुसार जो है केंद्र योग बना हुआ है, यह योग शुभ होता है, तो इससे मार्केट में Silver के लिए जो है कुछ तेज़ी देखी जा सकती है। यहाँ पर Copper के लिए यदि हम बात करेंगे तो Copper में भी कुछ तेज़ी के योग बन सकते हैं। इसके साथ Crude ऑयल की बात करेंगे तो Crude ऑयल में यदि हम देखते हैं कि क्या गणना हो सकती है, क्योंकि Crude ऑयल के लिए भी दो तीन ग्रह जो रहते हैं बहुत अधिक प्रभाव रखते हैं, तो Crude ऑयल में भी जो है कुछ अप डाउन के साथ कुछ सुधार की संभावना तेज़ी हमें देखी जा सकती है। तो इस प्रकार से सोमवार का मार्केट मैंने जो आपको जानकारी दी है, तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन अवश्य दबाइए और आप हमारे कार्यालय से अधिक जानकारी ले सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो धन्यवाद, नमस्कार।